नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। सो, government schemes की एमसीक्यू की सीरीज में अब हम स्टार्ट करने वाले हैं लेक्चर नंबर टेन को। Lecture number one to nine already आपके लिए हम लोगों ने अपलोड करवा दिए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो जाकर के उनको डेफिनेटली देख लीजिएगा। इसको लेकर हमने एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट भी तैयार करवाई है, अगर आप वहां पे भी उसको रेफर करना चाहते हैं वो भी आप देख सकते हैं, सो that आपको सारे के सारे लेक्चर्स एक ही जगह पे अवेलेबल मिल जाए। नाउ इस पर्टिकुलर लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कशन करने वाला हूं मिनिस्ट्री ऑफ एनिमल हस्बेंड्री के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा Unacademy ऐप में मेरे साथ जुड़ना बिल्कुल ना भूलें, सो that आपको मेरे Special Classes की और प्लस कोर्सेज की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहें। ऑल्सो बताना चाहूंगा कि Unacademy आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर लेकर आया है, जिसका आज आखिरी दिन है थर्टीएथ नवंबर का, जिसमें कि अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा। साथ में Unacademy एक स्पेशल ऑफर लेकर आया है कि हर कोर्स के ऊपर आपको पच्चीस सौ रुपए का एक्स्ट्रा डिस्काउंट ऑफर कर रहा है। तो जो नए प्राइसेस आपको देखने को मिल रहे हैं वो ये वाले आपके प्राइसेस हैं, as you can see over here. ये एक साल का पचपन हजार का, दो साल का लगभग अस्सी का, तीन साल का लगभग नाइन्टी सेवन थाउजेंड का आपको यहाँ पर कॉम्बो ऑफर देखने को मिल जाता है। इसमें इंटरेस्टिंग टू नोट कि अगर आप लोग एक या एक से अधिक साल का कोई भी कॉम्बो लेते हैं तो आपको तीन महीने की जो सब्सक्रिप्शन है उसकी एक्सटेंशन भी अवेलेबल करवाई जा रही है। साथ ही में आपको ट्वेंटी जीएस बुक्स भी आपके घर पे पहुंचाई जाएंगी। आपके लिए अगर हिंदी मीडियम है तो हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम है तो English medium, depending upon your preference ये किताबें आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो मेरी पर्सनल गाइडेंस व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और ट्वेंटी बुक्स आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। इसके अलावा अगर आप देखें ये वाले बैचेस हैं जो कि शुरू होने वाले हैं एक दिसंबर से, इसमें दो हज़ार बाईस और तेईस के बच्चों के लिए खास रूप से जो बैचेस हैं उनको यहाँ पे प्लान किया गया है। इसके अलावा मेरे द्वारा भी ये वाले बैचेस आपके लिए अवेलेबल करवा दिए जाएंगे, राइट गाइस। और ये आपकी जो कॉम्बैट है इसमें आपको हिस्सा लेना बिल्कुल नहीं भूलना। हर रविवार के दिन दोपहर ग्यारह बजे होता है। अगेन इसमें आपको एनरोल करने के लिए मेरा कोड यूज करना है ANIUPSC। All right, question number one आपकी स्क्रीन पर है। Consider the following statements about the National Animal Disease Control Program. It has the objective to control the livestock diseases, the foot and the mouth disease and brucellosis in livestock by twenty twenty-five and eradicate these by twenty thirty. The program is hundred percent funding from the central government. दोस्तों दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। आपको बताना चाहूंगा एन ए डी सी पी के बारे में इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है बेसिकली ये है कि हम लोग फुट एंड माउथ डिजीज और ब्रुसेलोसिस की बीमारी को खत्म कर दें लाइवस्टॉक के अंदर बाय ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव और उनको इरेडिकेट कर दें बाय ट्वेंटी थर्टी। ठीक है, यहां पर जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि एफएमडी और ब्रुसेलोसिस होती क्या है। बेसिकली एफएमडी एक बहुत ही ज्यादा सिवियर और हाईली कंटेजियस वायरल डिजीज है of livestock which has a significant economic impact. ठीक है, ये वाली जो आपकी बीमारी है ये बेसिकली कैटल को या स्वाइन को या शीप को या गोट्स को अफेक्ट कर सकती है। ब्रुसेलोसिस की बात करूं तो ये एक बैक्टीरियल डिजीज है जो कि it is caused by various Brucella species. ठीक है, और ये अगेन आपकी कैटल, स्वाइन, गोट, शीप्स और डॉग्स को अफेक्ट कर सकती है।
Humans may acquire the disease through direct contact, ये पॉइंट को आपको ध्यान रखना काफी इंपॉर्टेंट है कि ह्यूमंस को भी ये बीमारी जो है यहाँ पर हो सकती है अगर वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आते हैं with the infected animal. Anyways यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी बन जाता है सही जवाब। अगला question, question number 2, national programme for bovine breeding and dairy development, ठीक है, इसके बारे में आपसे सवाल पूछ रहा हूं मैं। The programme was initiated in 2014। Urban cattle and buffalo keepers irrespective of caste, class and genders are the target beneficiaries. थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे तो खुद भी अंदाजा लगा पाएंगे कि अर्बन कैटल के लिए ये वाली स्कीम को शुरू नहीं किया गया है, बल्कि जो आपके ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले जो आपके फार्मर्स हैं, जो कि बेसिकली कैटल और बफलो को रखते हैं, उनकी ब्रीडिंग करवाते हैं, ठीक है, उनके कीपर्स हैं, उनके लिए इस पर्टिकुलर चीज को शुरू किया गया है। तो ये वाली चीज आपकी यहाँ पे हो जाती है गलत। राष्ट्रीय गोकुल मिशन, ठीक है, is one of the component of the N P double B double D, ये वाली बात बिल्कुल यहाँ पे सही है। ऑप्शन नंबर बी आपका बन जाता है सही जवाब। आप यहाँ पे देख सकते हैं national programme for bovine breeding and dairy development, इसके कुछ सेलिएंट फीचर्स मेंशन है। इसमें प्लीज ध्यान रखिएगा कि इसका जो इनिशिएटिंग का डेट है ये 2014 है, बिकॉज आगे जाके एक और प्रोग्राम आएगा जिसके नाम में बोवाइन आता है, लेकिन उसको इनिशिएट किया गया था कुछ साल के बाद, ठीक है। इसमें इसके तीन कंपोनेंट्स आपको ध्यान रखने very very important. National programme for bovine breeding, ये national programme for dairy development and the Rashtriya Gokul mission. तो ये देख लीजिए, <laughs> इसमें <clears throat> जो आपका प्रोग्राम का नाम है इसमें दो चीजें तो यही मेंशन है कि पहले, पहला इसका कंपोनेंट है बोवाइन ब्रीडिंग का और दूसरा इसका कंपोनेंट है सर डेयरी डेवलपमेंट का और तीसरा कंपोनेंट है राष्ट्रीय गोकुल मिशन का। तीनों के तीनों आपको ध्यान रखने बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय गोकुल मिशन से जुड़ी हुई कुछ चीजें, इसमें कुछ इंडिजिनस ब्रीड्स हैं, गिर, साहिवाल, राठी, डेओनी, ठीक है, थरपरकर, रेड सिंधी वगैरह वगैरह। बेसिकली ये हमारी इंडिजिनस ब्रीड्स हैं जिनको कि हमें अपग्रेड करवाना है, जिनको कि हमें बेसिकली इनकी हमें जो दूध की यील्ड है इसको बेहतर करवाना है, इनके जेनेटिक मेकअप को बेहतर करवाना है। इन सब चीजों के लिए राष्ट्रीय गोकुल मिशन को यहाँ पर शुरू किया गया है। Question number 3, National Dairy Plan 1. It is a central sector scheme. NDDB is the implementing agency of the National Dairy Plan 1. Very very simple straightforward question. Option number C आपका सही जवाब है, इसमें कुछ ज्यादा बताने को है नहीं। बेसिकली ये वाला जो आपका प्लान है ये इसलिए शुरू किया गया था कि हमारे जो मिल्च एनिमल्स हैं उनकी जो प्रोडक्टिविटी है इसको किसी तरीके से बढ़ाया जाए, to help provide rural milk producers with greater access to the organised milk processing sector. ये आपकी एक सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है और इसमें एनडीडीबी जो कि अगेन आपको ध्यान होगा जिसने ऑपरेशन फ्लड को चलाया था व्हाइट रेवोल्यूशन के तहत, वही इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी यहाँ पर बनाई गई है। इसके भी कई सारे कंपोनेंट्स हैं, लेकिन इसमें ध्यान रखिएगा कि बेसिकली कुछ कुछ स्टेट्स के ऊपर ज्यादा फोकस किया जा रहा है जहां पर हमारी मिल्क प्रोडक्शन ऑलरेडी आती है। नॉर्मली हम लोग क्या सोचते हैं कि जहां से मिल्क प्रोडक्शन नहीं आती वहां पर फोकस किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। जहां से आपकी मिल्क प्रोडक्शन पहले से ही आ रही है, ठीक है, उसके बाद वहां पर हम किस तरीके से प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं उस चीज का यहां पर जो है फोकस किया जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, quality milk programme, very very simple question, objective to achieve the global standards, जिसको कि ऑफन हम लोग कोडेक्स स्टैंडर्ड्स के नाम से जानते हैं, for domestic consumption of milk. The programme is carried out under the national programme for the dairy development scheme. It helps to detect the adulteration in the milk. दोस्तों तीनों के तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब बन जाता है। बेसिकली क्वालिटी मिल्क प्रोग्राम हमने शुरू किया है सो दैट हम लोग ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को अचीव कर सकें, और प्रोग्राम जो है national programme for dairy development के तहत चलाया जा रहा है, और मेन मकसद यही है कि दूध के अंदर जो एडल्ट्रेशन है उसको यहाँ पे खत्म किया जा सके। ठीक है, nothing new in this programme. इसमें आपको दो चीजें ध्यान रखनी होंगी कि क्या-क्या तकनीकें हैं जो कि इस्तेमाल की जाने वाली हैं in the plants. Number one point आपको ध्यान रखना है एफ टी I R. अगर आप लोग बायोटेक से या फिर केमिकल इंजीनियरिंग बैकग्राउंड को बिलोंग करते हैं या केमिस्ट्री में आपने बीएससी एमएससी की होगी तो आपको मालूम होगा something called as Fourier transform infrared technology, इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। दूसरा आपका इलेक्ट्रॉनिक मिल्क एनालाइजर है, इसका भी इस्तेमाल किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, national livestock mission, very very old mission, ठीक है। It is a centrally sponsored scheme and it is being implemented as a sub scheme of white revolution Rashtriya Pashudhan Vikas Yojana since April 2019। It involves sustainable development of livestock sector and focuses on improving the availability of quality feed and fodder. दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स वन सेकंड यहाँ बिल्कुल सही हैं, कुछ भी इसमें घबराने वाली बात नहीं है। बस ये ध्यान रखना इसमें कि ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। नॉर्मली ऐसे केसेस में बच्चों को लगता है कि सारी की सारी जो फिशरीज की schemes हैं, जो डेयरिंग की schemes हैं, जो एनिमल हस्बेंड्री की schemes हैं, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ठीक है। ये सेकंड वाला पॉइंट अगर आप ध्यान नहीं भी रखेंगे इट्स टोटली फाइन। इसका जो सेकंड वाला ये वाला आपका पॉइंट है, ये तो काफी कॉमन सेंस वाला पॉइंट है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट करवाना है, तो इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Question number six, dairy processing and infrastructure development fund. This is a very very important fund. Expected है क्वेश्चन इसके ऊपर बिकॉज फंड्स को लेकर यूपीएससी थोड़ा सीरियस है। ये एक सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है। It has been set up under the cooperative societies. The loan component will be 80% and the end borrowers contribution 20%. The respective state government will be the guarantor of the loan repayment. All right दोस्तों, इसमें पूछा गया है कि आपसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, तो सर ऑप्शन नंबर बी आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है कि it has been set up under the cooperative societies. तो जी नहीं, आपका जो बैंक है जिसका नाम है नाबार्ड, ठीक है, तो नाबार्ड के अंदर बेसिकली इस पर्टिकुलर आपके जो फंड है उसको सेटअप किया गया है। ये थोड़ा सा हटके है चीज, नॉर्मली बच्चे इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। DIDF has been set up with the corpus of rupees 8,004 crore under the NABARD, not under the cooperative societies. Hence statement 2 is incorrect. बाकी सारी की सारी बातें जो आपके दी हुई हैं क्वेश्चन में वो यहाँ पर सही हैं। Question number 7, national mission on bovine productivity. अब देखिए फिर से वापस जाइए, मैंने आपको दिखाया था यहाँ पर जो ये वाला आपका प्रोग्राम था, ठीक है, इसमें आपका एक प्रोग्राम जो है national programme for bovine breeding है, ठीक है, वो एक प्रोग्राम है जिसको कि 2014 में शुरू किया गया था।
ये वाला जो आपका प्रोग्राम है इसको थोड़ा अलग से आपको ध्यान रखना होगा कि ये आपका national mission on bovine productivity है। इसकी लॉन्चिंग सर 2016 में हुई थी। इसका मूल उद्देश्य ये था कि हमें मिल्क प्रोडक्शन को बढ़ाना है और प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना है, thereby making dairying more remunerative to the farmers. Pashu Sanjeevani is one of the components of the national mission on the bovine productivity. दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स यहाँ बिल्कुल सही हैं, ये प्लीज ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना। वो बोवाइन ब्रीडिंग है, ये बोवाइन प्रोडक्टिविटी है, इसकी चीजें मैंने यहाँ पर मेंशन करवाई हुई हैं। Question number 8, national artificial insemination programme, ठीक है, in the NAIP Pashu Aadhaar has been ear tagged to the animals so as to enable the government to identify and track the animals. It aims for improving the genetic merit of milch animals with high quality seed. Gestation period for getting the benefits from the AI bovine is approximately 3 years. ठीक है, यहाँ पर बाई चांस आपका आंसर ऑलरेडी मार्क्ड है तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे सही जवाब है। इसमें अगेन क्या क्या चीजें याद रखनी है, ठीक है, कि ये आपका पशु आधार के नाम से चीज शुरू करी गई है। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन प्रोग्राम जो पशु आधार की चीज है उसकी मदद से सारे के सारे एनिमल्स की ईयर टैगिंग करी गई है। और ये वाला जो आपका टाइम पीरियड है, प्लीज ध्यान रखिए कि ये 3 साल का टाइम पीरियड जो कि बताया गया है कि भाई इतने टाइम के बाद आपको यहाँ पे बेनिफिट्स मिलने शुरू होने वाले हैं। ऐसा नहीं कि आपने आज शुरू किया तो इमीडिएटली आपको बेनिफिट्स मिलेंगे, लेकिन इतने टाइम के बाद आपको बेनिफिट्स मिलने शुरू होने वाले हैं। इसमें जो पशु आधार है ये भी आप ध्यान रखिए, इसमें जो टैग इस्तेमाल किया गया है ब्रीड है, एज है, जेंडर है और ओनर की डिटेल्स भी मेंशन करी गई हैं। ठीक है, तो ये वाली बात नहीं है कि केवल एनिमल के बारे में बताया जा रहा है, बल्कि साथ में ओनर के बारे में जानकारी भी आपको यहाँ पर दी जा रही है। Question number 9, dairy entrepreneurship development scheme, very very simple scheme, central sector scheme implemented by NABARD as a nodal agency. दोनों की दोनों चीजें बिल्कुल सही हैं। इसको लेकर सवाल आने के चांसेस बहुत ही कम है, वेरी मीगर चांसेस, बिकॉज ज्यादा मुश्किल, ज्यादा इंपॉर्टेंट रेलिवेंट स्कीम नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये एक अच्छी स्कीम है, सवाल आने के बहुत चांसेस हैं। National action plan for the control and the eradication of the glanders. What is glanders? Glanders is a viral disease of equines. ठीक है दोस्तों, इक्वाइंस या इक्वीन्स जो भी आप इसको बोलते हैं, पहली बात तो ये वायरल डिजीज नहीं है, ठीक है, ये एक बैक्टीरियल डिजीज होती है जिसकी वजह से ऑप्शन नंबर ए आपका पार्शियली गलत होने की वजह से गलत हो जाता है। As per the action plan infected animal should be eliminated immediately, ये वाली बात बिल्कुल सही है कि इन्फेक्टेड एनिमल जो है इसको इमीडिएटली आपको जो है एलिमिनेट करना होगा। Hence option number B two only will become your correct answer. As you can see over here, national action plan for control and eradication of glanders, ये सारी की सारी बातें बिल्कुल सही हैं। Humans can also get this disease, इसका प्लीज आप लोग ध्यान रखें। वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, इसका भी आप लोग यहाँ पे ध्यान रखेंगे। अ, इसके अलावा कुछ और schemes हैं, इसको जाके आप लोग देख सकते हैं। इसी के साथ आपसे लेता हूं विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.